हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है दोस्तों, उस टॉपिक का नाम है कि हम कैसे क्या कर सकते हैं कि new reference का, against reference का, On Account का और Advance का यूज कैसे कर सकते हैं। तो आइए आज हम इसके बारे में देखेंगे। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको चार चीजें दिख रही है, एक against reference और एक new reference, एक On Account एंड Advance. इन चारों चीजों का यूज आप कैसे कर सकते हैं, तो आज हम इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट आता है, हम new reference की बात करते हैं। तो new reference के लिए जब हम किसी बिल की एंट्री करते हैं, जब हम क्या करते हैं दोस्तों, किसी बिल की हम एंट्री करते हैं तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, new reference का यूज करते हैं। जैसे कि मैं आर के प्रिंटर का बिल है, अब यहाँ पे मैं इसको क्या करता हूँ, अपनी बुक्स में एंट्री करता हूँ। तो बुक्स में एंट्री करने के लिए मैं क्या करूँगा, आर के प्रिंटर के लेजर पे चलूंगा और यहाँ पे मैं ऑल्ट ए दबाऊंगा। ऑल्ट ए दबाने के बाद यहाँ पे क्या हुआ कि न्यू वाउचर एंटर हो गया। अब यहाँ पे एफ सेवन जनरल से एंट्री करनी है ना, तो ये कौन सा खर्चा है, सारा प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी का खर्चा है। तो मैं सारा का सारा क्या डालूंगा, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी पे। तो जब मैं प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी में ये खर्चा डालूंगा कितना, दो हजार पचहत्तर रुपए। जैसे मैंने दो हजार रुपये पचहत्तर डाला, यहाँ यहाँ पे किसको इनपुट किया, जीएसटी को। Input at the tax GST अट्ठारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट हो गया। अट्ठारह परसेंट में कितना आ गया मेरा, तीन सौ तिहत्तर रुपए पचास पैसे। आर के प्रिंटर, अब यहाँ पे कितना हो गया, चौबीस सौ अड़तालीस रुपए पचास पैसे हो गया। अब यहाँ पे मैं देखिए चार चीज पूछ रहा है मेरे से, against reference, advance, new reference और On Account. ठीक है, अब इन चारों में सबसे पहला आता है new reference. New reference का यूज हम तब करते हैं जब हम किसी नए बिल की एंट्री कर रहे हो। नए बिल की क्या कर रहे हो, एंट्री कर रहे हो। जैसे कि new reference, new reference में हम क्या लिख सकते हैं, पार्टी का बिल नंबर और किस डेट पे वो बिल को इशू किया गया। जैसे कि इक्कीस ग्यारह दो हजार बाईस में इशू किया गया, तो मैं यहाँ पे इक्कीस ग्यारह दो हजार बाईस सेलेक्ट कर दूंगा। ठीक है, इक्कीस ग्यारह भी कर दूंगा तो भी इनफ है, लेकिन देखिए ये डेट नहीं लेगा, क्यों, क्योंकि ये एजुकेशनल मोड है। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ऐसे करके किसी भी new reference का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, बिंग बिल नंबर कितना है, बिल नंबर है तीन सौ अस्सी, डेट इक्कीस ग्यारह दो हजार बाईस, फॉर द कॉस्ट ऑफ, किस किस की कॉस्टिंग है यहाँ पे लिख देंगे नरेशन में, एनवेलप की, एनवेलप के बाद लेटर हेड की, और इसके बाद विजिटिंग कार्ड की, ठीक है। ये तो हो गया हमारा new reference का। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि new reference का यूज हम किस लिए करते हैं, new reference का यूज हम किसी भी नए बिल की एंट्री करने के लिए करते हैं, ठीक है। ये हो गया। अब मेरे को against reference का यूज करना है, तो against reference का यूज करने के लिए मैं क्या करूंगा, ऑल्ट ए दबाऊंगा। against reference का यूज कि हम किसी प्रीवियस वाले बिल को क्या कर रहे हो, या तो उसका डेबिट नोट या क्रेडिट नोट बना के उसको सेटल कर रहे हो, या उसकी पेमेंट करके उसको एडजस्ट कर रहे हो, या उस बिल के बिहाफ पे कोई एंट्री पास कर रहे हो, एडजस्टमेंट एंट्री। तो हम क्या कर रहे हैं, जैसे कि आर के प्रिंटर है, अब आर के प्रिंटर को हमने कितना लिया, अब उसकी पेमेंट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमें against reference का यूज करना है। तो चौबीस सौ अड़तालीस रुपये पचास पैसे। अब देखो against reference, जैसे मैं against reference करूंगा तो यानी कि तीन सौ अस्सी रुपये, सॉरी तीन सौ अस्सी बिल नंबर के बिहाफ पे मैं क्या कर रहा हूं, इतनी पेमेंट कर रहा हूं। किससे? कैश। तो यहाँ पे लिख देंगे बिंग कैश पैड, ठीक, बिंग कैश पैड। यह देखिए, अब यहाँ पे क्या करूंगा मैं, जैसे आर के प्रिंटर देखूंगा तो यहाँ पे आप लोगों को दिख जाएगा कि कोई भी बिल पेंडिंग नहीं है। अब यहाँ पे क्या करना है, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी में देखेंगे कि 380 नंबर की बिल की एंट्री तो हो रखी है और 21/11/2022 का है जो, ठीक है, और उसकी पे, पे, पेमेंट कब की हमने, अब हमने उसकी पेमेंट की है 380 रुपए की, वो सॉरी 380 बिल नंबर की पेमेंट हमने कब की है, 2 अप्रैल को। तो वो किसके थ्रू हमें पता चला, against reference के थ्रू, ठीक है। ये तो था new reference, against reference. अब बात करते हैं On Account की। On Account में क्या करते हैं, अगर हमने कुछ पैसा क्या किया, आर के प्रिंटर को दे दिया, आर के प्रिंटर को मान लो मैंने पांच हजार रुपए On Account दे दिए। On Account का यूज कब करते हैं दोस्तों, On Account का यूज हम जब किसी बिल की पूरी पेमेंट ना करके हम सिर्फ पार्टली पेमेंट करते हैं तब हम On Account का यूज करते हैं। जैसे कोई बिल है पांच हजार रुपए का, और पांच हजार रुपए की जगह हम उसको सिर्फ अभी कितनी पेमेंट कर रहे हैं, ढाई हजार रुपए पेमेंट कर रहे हैं। तो उस बिल के बिहाफ पे कर रहे हैं ना, तो उस बिल के बिहाफ पे या किसी पार्टली पेमेंट जब हम करते हैं किसी दूसरी पार्टी को, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, On Account का यूज करते हैं। तो On Account का यूज हमने किया, यहाँ पे कैश कर दिया और यहाँ पे हम क्या करेंगे, बिंग कैश पैड। अब यहाँ पे देखिए, जैसे मैं F5 दिखवाऊंगा तो यहाँ पे देखिए On Account दिख जाएगा कि हमने क्या किया है, On Account एक पेमेंट कर रखी है, कितनी, पांच हजार रुपए की। अब बात करते हैं नेक्स्ट Advance की, कि अगर किसी मटेरियल के लिए हमने क्या किया है, किसी पार्टी को यानी आर के प्रिंटर्स को ही हमने क्या किया है, पैंतीस सौ रुपए क्या किया, Advance पेमेंट कर दी, बिल बाद में आएगा, तो हम क्या करेंगे, उसका Advance में डाल देंगे और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, बिंग कैश पैड कर देंगे और यहाँ पे एंटर कर देंगे और यहाँ पे हम F5 प्रेस कर देंगे। तो जैसे हम F5 प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे देखिए पैंतीस सौ रुपये हमने उसे क्या दिया हुआ है, Advance दिया हुआ है और पाँच हज़ार रुपये हमने उसे कैसे दिया हुआ है दोस्तों, पाँच हज़ार रुपये हमने उसे On Account दिया हुआ है। तो ये चार तरीके थे, new reference, against reference, on account और Advance. ऐसे चार तरीके कि new reference का यूज हम किस लिए करते हैं, नई बिल की एंट्री के लिए करते हैं। Against reference का यूज किस लिए करते हैं हम, against reference का यूज हम उस बिल की पेमेंट करने के लिए या एडजस्टमेंट एंट्री या उस बिल को सेटल करने के लिए against reference का यूज करते हैं। Advance पेमेंट क्या करते हैं, हम किसी कोई मटेरियल बनवाना चाहते हैं उसके बिहाफ पे हमें क्या करना होता है, पार्टी को पहले ही पेमेंट करनी होती है, उसके लिए हम क्या करते हैं, Advance वाले new reference, Advance वाले रेफरेंस का यूज करते हैं। और लास्ट क्या आता है हमारा On Account. जब हम किसी पूरे बिल में से किसी पार्टली अमाउंट की पेमेंट करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, On Account में डालते हैं। तो ये था दोस्तों हमने जो आपको चार चीजें बताई, new reference, against reference, on account और Advance. ये थे हमारे चार चीजें। तो वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।